हेलो गाइस, ये सैटरडे का व्लॉग है। तो मैं मॉर्निंग में कपड़े धो रही थी, समथिंग ग्यारह बारह बजे था तो कपड़े धो रही थी और कपड़े धोने के बाद ऊपर धूप में कपड़े भी डाला और फिर यहीं आकर बैठ गई। बाबू से क्रीम मंगा ली थी बोरोलिन, तो वही हाथ पाँव में लगा रही थी क्योंकि धूप बहुत अच्छी निकली हुई थी। तो फिर उस आ, फिर उसके आगे मैंने कोई भी वीडियो शूट नहीं की क्योंकि मन ही नहीं हुआ। और ये वीडियो हमारी नेक्स्ट डे की है, तो संडे की है। ये तो मैंने अभी आधी डाली है, आधी मैं नेक्स्ट डे आएगी क्योंकि अगर और ज़्यादा कर देती तो बहुत बड़ी वीडियो हमारी हो जाती। तो मैं यहाँ नहा कर आई हुई हूँ, सर धोया है मैंने और आज मैं थोड़ा सा लेट सोकर भी उठी हूँ। आज समथिंग उठी थी मैं सवा सात बजे सोकर उठी थी क्योंकि पतिदेव को भी ऑफिस नहीं जाने था और बच्चे की भी छुट्टी थी, तो इस वजह से आज लेट सोकर उठी हूँ। तो यहाँ पर मैं आई हूँ, थोड़ा सा क्रीम लगा रही थी और बस लिप बाम है और जो आ, मतलब लगाते हैं वो सारी चीज़ें नहाने के बाद कहते हैं मांग सूनी नहीं होनी चाहिए, तो बस अब आप लोग तो समझ ही सकते हो। और अब मैं आ गई हूँ किचन में चाय बनाने के लिए। तो एक बार हमारी चाय बन चुकी है, ये दोबारा चाय बन रही है क्योंकि नहा कर आओ तो फिर तो चाय की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। आजकल के समय में तो बिना चाय के तो रहा भी नहीं जाता है। तो चाय चढ़ा दी है मैंने, शक्कर डाल दी, शक्कर डाल दूँगी, चाय पत्ती डाल दूँगी और अदरक डाल दूँगी, हमारी चाय बनती रहेगी। और फिर आप लोगों से मैं बात करूँगी। और संडे को आप लोगों ने क्या किया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और
Hello guys, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप लोग? तो उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो मेरी यहाँ बन रही है चाय। एक बार मैं चाय पी चुकी हूँ नहाने से पहले, क्योंकि आज मैं जो हूँ लेट सोकर उठी थी, सवा सात बजे आज सोकर उठी थी। तो मैं जस्ट अभी नहा कर आई हूँ, इसके बाद चाय चढ़ाई हूँ फिर से, क्योंकि नहाने के बाद तो चाय बनती ही है, क्योंकि ठंडी लगती है तो इसलिए चाय तो बनती ही बनती है। तो इधर चाय मेरी बन रही है और बने रहिएगा आप लोग हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक, स्किप नहीं कीजिएगा और कहीं भी नहीं जाइएगा। और ढेर सारा प्यार और अपना सपोर्ट मेरे साथ बना के रखिएगा। और बाबू मेरे उठ चुके हैं, बाबू मेरे उठ चुके हैं, पतिदेव बाहर बैठे हैं, तो चलिए अभी चाय लेकर चलती हूँ और आगे क्या क्या करती हूँ सब आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, तो बने रहिएगा लास्ट तक।
और यहाँ पर मैं कर रही थी कैमरा सेट, क्योंकि इसकी जो डंडी होती है ना तो उसको मैंने पहले बड़ी किया था तो वो नीचे आ गई तो उसी को मैं टाइट कर रही थी कि ये मतलब कायदे से हो क्यों नहीं रही है तो वही मैं सेट कर रही थी। और इधर मेरी बन गई है चाय तो आ जाइए आप लोग भी हमारे साथ ठंडी में गर्मा गर्म चाय पीने के लिए, क्योंकि ठंडी तो है भाई, और मैंने सर धोकर नहाया है तो सर धोकर नहाने के बाद तो और भी ठंडी लगती है। तो अभी तो हमारी छत में धूप भी नहीं आई है, हमारी छत पे धूप आती है ग्यारह बारह बजे तक, जब धूप जाने का टाइम होता है तब हमारी छत पर धूप आती है, और ज़्यादा देर रहती भी नहीं है, थोड़ी देर ही रहती है तक समथिंग तीन बजे तक। ठंडी में ऐसे ही होता है, और गर्मी में तो पूरे दिन रहता है। और यहाँ मैंने चाय निकाल ली है, तो चलिए बाहर वाले कमरे में चलते हैं, हम सब लोग मिलकर चाय पीते हैं, क्योंकि पतिदेव भी बाहर बैठे हुए हैं और बाबू भी मेरा बाहर ही है। और ये देखिए, ये बैठे हैं हमारे पतिदेव, रजाई वगैरह ओढ़े, बाबू भी बैठे हैं और सब लोग देख रहे हैं टीवी। क्योंकि अच्छा आप लोग कमेंट करके मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि इस समय प्रेजेंट टाइम में भी कौन रंगोली देखना पसंद करता है, क्योंकि मुझे रंगोली देखना बहुत पसंद है, वो भी चाय पीते पीते। और चाय पीने के बाद मैं आ गई हूँ यहाँ पर आ, पास्ता बनाने के लिए। तो पास्ता मैंने बॉईल करके रख लिया है, गाजर को लंबी लंबी कट कर ली है, मिर्ची कट कर ली है, और फिर उसके बाद मैंने प्याज भी कट कर लिया है, लहसुन भी महीन महीन कट कर लिया है, और चिली सॉस और जो टमाटो केचप होता है तो दोनों को मिक्स करके रखना है, क्योंकि ये सारी चीज़ें मुझे इसी में डालनी है। और यहाँ हमारा तेल तेल मतलब रिफाइंड जो था वो गर्म हो चुका है। ये वही कढ़ाई है जिसमें मैंने भटूरे बनाए थे, तो आप जिसने भी देखा होगा वो जानते हैं, क्योंकि कढ़ाई मैंने साफ़ नहीं की, तेल बच गया था, तो इसी में मैं बना ले रही हूँ। तो अब मैंने इसमें प्याज, लहसुन यानी जितना मटेरियल मैंने काट के रखा था तो उसको डालकर इसमें फ्राई कर लूँगी, और ज़्यादा फ्राई नहीं करूँगी, थोड़ा फ्राई करूँगी, यानी कि थोड़ा सा ये पक जाए, क्योंकि थोड़ा सा पक जाएगा तो टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो चलिए यहाँ पर मैं इनको फ्राई कर लेती हूँ। और हाँ, आप लोगों से मैं कह रही थी कि कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि किस किस को रंगोली देख मतलब चाय पीते हुए रंगोली देखना अच्छा लगता है। मुझे तो भाई बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए मैंने आज बिना नहाए सबसे पहले रंगोली स्टार्ट थी, तो मैं बैठ गई रंगोली देखने और चाय लेकर बैठ गई। उसके बाद मैं गई हूँ नहाने, यानी कि जब ख़त्म होने वाली थी पौने नौ बजे, पौने नौ बजे मैं नहाने गई थी। और शादी से पहले तो मैं क्या करती थी कि इतनी जल्दी उठ जाती थी रंगोली देखने के लिए, रंगोली के साथ मतलब चाय पीने के लिए। तो होता क्या था कि मैं नहा धोकर आराम से अपनी कप में चाय लेकर बैठ जाती थी रंगोली देखने, और वही कंडीशन मुझे आज भी पसंद है। तो यहाँ पर मेरी प्याज और गाजर जो है थोड़ी सी पक चुकी है, तो मैंने इसमें दोनों सॉस डाल दिया है। आप लोगों को जो दिखाया था टमाटो केचप और चिली सॉस, वो दोनों को मैंने डाल दिया है और थोड़ा सा इसमें पानी डाल दिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी पास्ता। आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि कौन-कौन इस तरह से पास्ता बनाता है, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत गजब का आता है। इस तरह से आप लोग अगर एक बार ट्राई करना, जो भी नहीं बनाते अगर ट्राई करेंगे, ये समझिएगा कि इसका टेस्ट बहुत गजब का आने वाला है। चिली सॉस है और टोमेटो केचप है और ये मैंने डाल दिया सोया सॉस, यानी कि ये बिल्कुल जैसे आप लोग चिली पनीर या मंचूरियन वगैरह बनाते हैं तो बिल्कुल सेम टेस्ट वैसे ही आने वाला है। और इसके ऊपर मैं थोड़ी सी डाल दूँगी पिसी हुई पिसी हुई लाल मिर्च और थोड़ा सा इसमें डालूँगी गरम मसाला और हल्का सा नमक, क्योंकि नमक तो हमारा सॉस में भी है और मतलब तीनों सॉस में है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा नमक डालूँगी। और देखिएगा वाकई में ये इसका कलर भी बहुत अच्छा आने वाला है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आने वाला है। तो मैंने इसमें चिली सॉस और टोमेटो केचप जो है दोनों बराबर में ही डाला है। आपके पास और सब्जियां हो तो और सब्जियां डाल सकते हैं। मैं तो मेरे पास जितना आइटम था मैंने उतनी ही सब्जियां डाली हैं। अगर मेरे पास होता है तो मैं बंधा भी डाल देती हूँ और मटर भी डाल देती हूँ, यानी कि थोड़ी बहुत जो सब्जियां हमारे पास और होती है तो मैं शिमला मिर्च भी डाल देती हूँ, बहुत सब्जियां इसमें डाल देती हूँ तो और अच्छा टेस्ट आता है। और आप लोग चाहें तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यहाँ पर मेरा पास्ता हो गया है तैयार, तो आ जाइए आप लोग भी गर्मा गर्म पास्ता खाने के लिए। तो चलिए मैं इसको प्लेट में निकाल लेती हूँ सबके लिए और ले चलती हूँ। और अगर आप लोगों को हमारी ये वीडियो पसंद आई हो, कुछ भी हमारी वीडियो में थोड़ा बहुत भी कुछ पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करके ही जाइएगा, क्योंकि आप लोग आते हो लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, अगर जो भी कोई आप अपनी राय या कुछ भी बताना चाहते हैं तो मुझे कमेंट के थ्रू बता सकते हैं। अगर मेरी कहीं कुछ भी गलती हो तो आप लोग मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और जो भी कोई हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। और वीडियो थोड़ी और ज़्यादा पसंद आए तो प्लीज़ अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ आप SHARE भी कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि आपके बिना तो हम कुछ भी नहीं हैं। आप हैं तो हम हैं, अगर आप नहीं तो हम कुछ भी नहीं हैं, एकदम ज़ीरो हैं। तो इसीलिए मैं आप लोगों से बार-बार बोलती हूँ कि आप लोग अपना प्यार, अपना साथ हमारे साथ बना के रखिएगा। और मैं यहाँ पर ले आई हूँ अपना पास्ता खाने के लिए, तो आ जाइए गर्मा गर्म आप लोग भी हमारे साथ पास्ता खाने के लिए। और वाकई में इसका टेस्ट इतना लाजवाब आया था, इतना लाजवाब था कि मैं बता नहीं सकती। तो चलिए अब चलती हूँ, मिलूँगी आप लोग आप लोगों से अपने नेक्स्ट वीडियो में।